Hey guys, I am Pooja Soni, welcome to Pooja's Castle. So friends, festive season चल रहा है और घर को डेकोरेट करना तो सबको पसंद है, है ना? और अब तो Diwali आने वाली है, तो हम लोग घर में दिए तो जलाएंगे ही, तो इस बार हम लोग कुछ यूनिक टाइप के दिए जलाते हैं। इससे आप अपने रूम को डेकोरेट कर सकते हैं और अच्छी-अच्छी पिक्चर्स भी क्लिक कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर प्लास्टिक की कटोरियाँ ली हैं, आप प्लास्टिक के ग्लास भी ले सकते हैं, कांच की ग्लास कटोरियाँ ले सकते हैं। उसके बाद हमें उसमें पानी भर लेना है, पानी फुल नहीं भरना है, थोड़ी सी जगह छोड़ देनी है। उसके बाद उसे थोड़ा कलरफुल बनाने के लिए आप उसमें कलर्स ऐड कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर्स। आप फ्लावर्स को भी ऐड कर सकते हैं और लीव्स को भी। फ्लावर्स एंड लीव्स ऐड करने से बहुत ही अच्छा लुक आता है। मेरे पास यहाँ कलर्स के ज़्यादा ऑप्शन नहीं थे, इसलिए मैंने थोड़े से Candles बनाई हैं। आप डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर्स को, लीव्स को और कलर्स को ऐड करके डिफरेंट टाइप्स के Candles दिए बना सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, दो कटोरियों में मैंने फ्लावर एंड लीफ डाल दिए हैं और दो के लिए मेरे पास पेंट कलर हैं तो मैंने उन्हें ऐड कर दिया है और एक के लिए मैंने हल्दी का यूज़ किया है। सारे कलर्स मिक्स करने के बाद आप किसी स्टिक से या किसी भी चीज़ से कलर्स को मिक्स कर दो। अब यहाँ पर दियों का काम हो रहा है तो Rangoli भी तो बनेगी ही, है ना? तो उसके लिए आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट Rangoli को विज़िट कीजिए, उसमें आपको Rangoli making tools और कई तरह की रंगोलियाँ भी मिल जाएंगी। इतना करने के बाद अब हमें चाहिए एक आटे की पन्नी जो थोड़ी सी मोटी होती है। आप किसी भी प्लास्टिक के टुकड़े को ले सकते हैं। आप ये जो कटोरियाँ हैं इसे भी कट करके राउंड शेप में ले सकते हैं, जो ज़्यादा बेटर रहेगा। और ये मुझे वीडियो बनाते टाइम याद नहीं आया था, वो ज़्यादा बेटर लगता अगर हमने इस कटोरी को ही कट किया होता। कोई बात नहीं, आप यहाँ पर मोटी पन्नियों को भी ले सकते हैं। उसके बाद उसे आपको राउंड शेप में कट कर लेना है और बीच में एक होल कर देना है। उसके बाद हमें रुई की बातियाँ बनानी हैं। पतली पतली बातियाँ बना लीजिए और उसे उस होल से आपको थोड़ा सा बाहर निकालना है, जैसा कि वीडियो में है सेम उसी तरह। इस तरह सारी बातियों को इस पॉलीथीन में लगाने के बाद हमें चाहिए ऑयल। आप जिस भी ऑयल से दिए जलाते हो आप वो ऑयल ले सकते हो। उसके बाद इस ऑयल को आप दो-दो चम्मच सारे कटोरियों में डाल दो। ऑयल पानी पर तैरता है, ये तो सबको पता है। बस उसी से हम ये दिया बनाने वाले हैं, जो कि बन चुका है। अब आपको बाकी बचे ऑयल को अपने डिब्बे में डाल देना है और थोड़े से ऑयल को बचा कर बातियों में लगा देना है दोनों साइड। सारी बातियों में ऑयल लगाने के बाद जहाँ पर आपका ऑयल पानी पर तैर रहा है, आपको वहाँ पर इन बातियों को रख देना है। और इसके साथ ही आपकी ये Water candles या दिए, जो भी आप कहना चाहो, बनकर तैयार हैं। अब आप इन्हें जला लो और अपने रूम को डेकोरेट कर लो। और यकीन मानो, ये दो चम्मच ऑयल तीन से चार घंटे तक इस दिए को जला के रखता है। और अगर आपको लगे कि अब ये बुझने वाला है तो आप थोड़ा सा ऑयल और ऐड कर सकते हो। और हाँ, इसके अच्छे लुक के लिए आप बाकी की लाइट्स को ऑफ करना मत भूलना। अब यहाँ तक देखा है तो मतलब वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.